Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर ट्वेल्व है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था गुनवा तेजन से कहती है रोमांस उसके लिए एक लग्जरी है जिसे वो अफोर्ड नहीं कर सकती। वो कहती है कि आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। तेजन कहता है मैं मदद करूंगा, मैं तुम्हारा बर्डन शेयर करूंगा। गुनवा कहती है मगर आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं। तेजन कहता है गुनवा। गुनवा कहती है मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ। वो वहां से निकल जाती है। खैर इसके बाद गुनवा वो डोयुन के पास जाती है उसका दिया हुआ गिफ्ट लौटाने के लिए। डोयुन कहता है तुम मेरी कॉल्स नहीं उठा रही थी तो मेरी ट्रिक बिल्कुल ठीक बैठी, मुझे पता था तुम आओगी जरूर। गुनवा कहती है उसे ये गिफ्ट नहीं चाहिए। डोयुन कहता है बैठो तो सही, तुमने इसे ढंग से देखा ही नहीं, इस पे तुम्हारा नाम लिखा है तो अब तो तुम ही इसे यूज कर सकती हो। गुनवा कहती है मगर उसे नहीं चाहिए। तब डोयुन कहता है ठीक है फिर फेंक दो। गुनवा कहती है मिस्टर जिन डोयुन। डोयुन कहता है सिर्फ यही तरीका है जिससे मैं तुम्हें देख सकता हूँ, हाँ मैं पुलिस स्टेशन के बाहर तो बैठ नहीं सकता। गुनवा कहती है मुझे लगता है मैंने अपने आप को क्लियर कर दिया था। डोयुन कहता है अच्छा ठीक है, हम लोग दोस्ती से शुरुआत करते हैं। गुनवा कहती है मैं किसी और को लाइक करती हूँ। डोयुन कहता है अरे रहने दो। गुनवा कहती है नहीं मैं उसे सच में बहुत लाइक करती हूँ। डोयुन कहता है मगर फिर मुझे विश्वास क्यों नहीं हो रहा। गुनवा कहती है विश्वास करना ना करना आपकी प्रॉब्लम है, प्लीज दोबारा ऐसा मत कीजिएगा। वो वहां से चली जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ ह्यूजन मिस हियो से मिलने के लिए जाती है। वो उनसे सीधे कहती है जब हमारी जिंदगी से चली गई थी तो दोबारा क्यों आ रही है हमें परेशान करने के लिए? क्या ये दिखाने के लिए आ रही है कि आपकी जिंदगी बहुत अच्छी है? क्या आपने दोबारा शादी की? मिस हियो हाँ कहती है। वो ह्यूजन से कहती है उनके जाने के पीछे एक रीजन था। ह्यूजन कहती है क्या रीजन हो सकता है, पहले मुझे भी लगा था, मगर तेजन सही कहता है एक माँ के पास अपने बच्चों को छोड़ने का कोई रीजन नहीं होता। मिस हियो ह्यूजन से कुछ कहना चाह रही थी। ह्यूजन कहती है मैं तो फिर भी बड़ी थी, मगर आपका बेटा तेजन वो तो सिर्फ ग्यारह साल का था, आप कैसे उसे छोड़ करके जा सकती हैं? मिस हियो माफी मांगने लगती है। ह्यूजन कहती है माफ कर दूं, भला कैसे, मेरा तेजन वो गेट पे इंतजार करता था कि उसकी माँ वापस लौट के आएंगी, मगर उसकी माँ कभी वापस लौट करके नहीं आई। मिस हियो ह्यूजन से कुछ कहना चाह रही थी, मगर ह्यूजन उनसे कहती है तो अब दोबारा मेरे और तेजन की जिंदगी में वापस लौटने की कोशिश मत कीजिए और ना ही हीचन के नजदीक भी जाना, वरना मैं पुलिस में रिपोर्ट कर दूंगी। ह्यूजन वहां से चली जाती है और मिस हियो बहुत ही ज्यादा रो रही थी। ह्यूजन भी घर आकर के काफी ज्यादा इमोशनल हो गई थी। ऊपर से वो देखती है कि उसकी दादी उसकी डैड की दूसरी शादी के लिए मना कर रही थी, तो वो अपनी दादी के ऊपर ही चिल्लाने लगती है कि आखिर क्यों मेरे डैड दोबारा शादी नहीं कर सकते हैं, क्यों उन्हें खुश रहने का हक नहीं है? क्या आप डैड के लिए सॉरी फील नहीं करती? हो सकता है मेरी माँ ने कहीं शादी कर ली हो और वो ऐशो आराम की जिंदगी जी रही हो, लेकिन मेरे डैड का क्या? तब तेजन आकर के अपनी बहन को शांत कराता है। तो वहीं दूसरी तरफ डोयुन वो गुनवा के दोबारा रिजेक्शन के बाद कुछ ज्यादा ही ड्रिंक कर लेता है और उसके बाद वो सुनयुक को काफी बुरी तरीके से ट्रीट करता है क्योंकि सुनयुक उसके लिए काम करता है। उसके आगे चाबी फेंक करके कहता है कि आज के लिए तू मेरा ड्राइवर है। सुनयुक ये सब कुछ सहते हुए उसे घर छोड़ने के लिए भी जाता है, मगर डोयुन की बदतमीजी कम नहीं होती। तो वहीं दूसरी तरफ तेजन गुनवा के घर के नीचे पहुंच गया था।
जब गुनवा जाती है तब तेजन उसे मेडिसिन देता है और कहता है कि तुम ये मेरी गाड़ी में भूल गई थी। गुनवा कहती है शुक्रिया सीनियर। तेजन कहता है शुक्रिया कहने की कोई जरूरत नहीं है, मैं अपनी पार्टनर को दवाई देने के लिए आया हूँ और मैं यहाँ सिर्फ एक पार्टनर की वजह से आया हूँ, तो तुम मुझे अवॉइड नहीं कर सकती हो। और हाँ, कल काम पे कोई भी गड़बड़ नहीं चलेगी। गुनवा कहती है मुझे माफ कीजिए। तेजन कहता है जाओ अब जाके सो जाओ। गुनवा कहती है क्या आप अपनी कार लेकर के नहीं आए, कोई दिक्कत है क्या? तेजन कहता है अब बहाने मत बनाओ मुझे यहाँ रोकने के लिए, मैं जा रहा हूँ। अब यहाँ से जाते हुए उसे बिना मुड़े बाय करते हुए जाता है। गुनवा दवाइयाँ लेकर के अंदर आती है और वो तेजन की उस बर्डन शेयर करने वाली बात को सोच करके उरी को टाइटली हक कर लेती है। खैर अगले दिन डोयुन का भी मूड खराब था और मिस हियो का भी मूड खराब था। इसी चक्कर में दोनों के बीच में फिर से झगड़ा हो जाता है। अब तेजन ने मिस हियो से बदतमीजी से बोला था, इसीलिए आंटी उससे बोलती है कि तुम्हें बड़ों से ऐसे बात नहीं करनी चाहिए। डोयुन कहता है मैंने तुमसे थोड़ी ढंग से बात क्या कर ली, तुम तो मुझे लेक्चर देने लगी। तब आंटी कहती है कि माफ करो, भूल गई थी कि मेरी जगह क्या है। तो उनको आंटी के ऊपर ही गुस्सा चढ़ रही थी, लेकिन बोरा अपने भाई को संभालती है और आंटी को भी। तो वहीं दूसरी तरफ ऑफिसर जैंग के हाथ में दर्द हो रहा था, तब गुंदुआ पूछती है कि क्या हुआ। तब ऑफिसर जैंग कहती है कि आज सुबह इंस्पेक्टर चा के साथ ट्रेनिंग की थी। अब ऑफिसर जैंग वो तो तेजन की तारीफों के पुल बांधने लगती हैं क्योंकि सबको पता है कि वो तेजन को पसंद करती हैं। गुंदुआ को थोड़ी जेलसी तो हुई थी ये जान करके, मगर वो ऑफिसर जैंग से जब बात कर रही थी तभी वहाँ पे तेजन पहुंच जाता है और वो पूछता है कि क्या बात हो रही है। तब गुंदुआ तो वहां से चली ही जाती है। तेजन तो बिहेवियर समझ ही नहीं पाता। आगे जब ये लोग ड्यूटी के बाद बाहर जा रहे थे तब तेजन पूछता है क्या तुम घर जा रही हो? गुंदुआ कहती है कि नहीं, मैं जिम जाऊंगी। तेजन कहता है मुझे भी बॉक्सिंग करनी है, अब फिट रहना है तो करना पड़ेगा। गुंदुआ हैरान और तेजन कहता है चलो अब खड़ी क्यों हूँ। तो अब जिम में तेजन गुंदुआ से पूछता है आखिर तुम्हें बॉक्सिंग ही क्यों पसंद है? गुंदुआ कहती है क्योंकि ये दर्द को सहने की आदत दिलाती है। तेजन कहता है सिर्फ दर्द को सहने की नहीं, दर्द को खींच के मुक्का मारने की भी। गुंदुआ कहती है ऑफकोर्स वो मुक्का मारती है, मगर उसके लिए पहले दर्द सहना आना चाहिए, उसके लिए उसकी जिंदगी बॉक्सिंग रिंग की तरह ही है। तेजन कहता है मैं समझ गया, सिर्फ एक सिंगल रिजेक्शन मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। गुंदुआ देखती है कि तेजन ने अपने अकॉर्डिंग ही मतलब निकाल लिया था, आगे उससे पट्टी बांधनी भी नहीं आ रही थी हाथ पे। तो गुंदुआ उसके हाथ पे पट्टी बांधने लगती है और तेजन मुस्कुरा के गुंदुआ को देखने लगता है। खैर खुश होकर के तो जिम में डोयुन भी आ रहा था, मगर जब वो इन दोनों को साथ में देखता है तो चेहरे की खुशी गायब हो जाती है और वो तेजन से पूछता है तू मेरे इलाके में क्या कर रहा है? तेजन कहता है ऑफकोर्स वर्कआउट करने के लिए आया हूँ। गुंदुआ पूछती है डोयुन से आप कैसे हैं? डोयुन कहता है हाल तो तुम्हें पता ही है, तुम्हारी वजह से बेहाल है। वो तेजन से कहता है तू घर जा और जाके आराम कर, थक गया होगा ड्यूटी करके। तेजन कहता है तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है। डोयुन कहता है गुंदुआ से तुमने झूठ बोला कि तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है। गुंदुआ कहती है शांत हो जाइए। और तब तेजन गुंदुआ को हैरानी से देखता है। डोयुन कहता है तुम अपने बॉस के साथ बॉक्सिंग नहीं कर रही होती, अगर तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड होता तो। तुमने झूठ बोला। वो तेजन से कहता है कि मैं ऑफिसर मुंह में इंटरेस्टेड हूँ, तो तू इनसे दूर रह। तेजन कहता है दूर तो तुझे रहना चाहिए। और उसके बाद वो गुंदुआ का हाथ पकड़ लेता है। गुंदुआ भी हैरान होती है, मगर तेजन तो उसे वहां से ले गया था। और फिर गुंदुआ से कहता है मैंने सोचा नहीं था मुझे जिन डोयुन से तुम्हारी फीलिंग्स के बारे में पता चलेगा, कुनवा कहती है ऐसा नहीं है। तेजन कहता है तो क्या कोई और भी है जिसने तुम्हें डेट के लिए पूछा है? कुनवा की तो बोलती बंदी हो गई थी। तेजन कहता है मेरे लिए तो ठीक है, जब तक मुझे पता है कि तुम मेरे लिए क्या फील करती हो, मगर आगे से उस जिन डोयन से दूर ही रहना। कुनवा तो नर्वसनेस में पानी ही बिखेर देती है और तेजन कहता है तुम किसके ऊपर गई हो? कुनवा कहती है अपने डैड के ऊपर। तब तेजन भी अपने डैड के बारे में बहुत कुछ गुनवा को बताने लगता है और गुनवा उसे हैरानी से देख रही थी। तेजन कहता है ऐसे क्यों घूर रही हो? गुनवा कहती है क्योंकि ये पहली बार है जब आपने खुल के अपने बारे में बात की है। तेजन कहता है धीरे धीरे आदत हो जाएगी। गुनवा कहती है आप अच्छे इंसान हैं और मुझे ये पसंद है। तेजन कहता है अच्छा तो अब मैं सड़ू बॉस नहीं हूँ, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा जब तक तुम मेरे साथ कंफर्टेबल फील नहीं करती हो। गुनवा कहती है इंतजार करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि मैं अपना डिसीजन चेंज नहीं करने वाली हूँ। तेजन कहता है मैं भी अपना डिसीजन चेंज नहीं करने वाला हूँ। तो वहीं दूसरी तरफ डोयुन वो अपना गुस्सा ड्रिंक करके उतार रहा था और कह रहा था मुझे ये पेयर बिल्कुल भी पसंद नहीं है, वो सिंगल मदर और उसकी वो परेशान करने वाली साइड के। जुनोई कहता है तो किसकी बात कर रहा है? डोयुन कहता है चा तेजन। जुनोई कहता है अच्छा ही है। डोयुन कहता है क्या अच्छा है, मुझे वो चा तेजन बिल्कुल भी पसंद नहीं है। खैर इतनी तेज चिल्ला रहा था कि वहाँ पे झगड़ा करके ही टूटा फूटा घर वापस लौटता है। और अगले दिन भी ये सिलसिला सेम था। नशे की हालत में वो पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है और गुंदवा से कहता है मैंने ड्रिंक की हुई है और नशे में गाड़ी चलाना बिल्कुल गलत है। गुंदवा कहती है मिस्टर जिन आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं? डोयन पूछता है सच बताओ क्या तुम उस चाते जिन को डेट कर रही हो? गुंदवा कहती है इससे आपका कोई मतलब नहीं है। डोयन कहता है मतलब है, एक तरफा ही सही मगर प्यार तो प्यार है। गुंदवा कहती है प्लीज जाइए यहाँ से। डोयन कहता है क्या तुम सच में उस चाते जिन को डेट कर रही हो? तो मैं रोज यहाँ पे ड्रिंक करके आऊंगा और सबको बता दूंगा कि तुम लव बर्ड्स बने हुए हो और काम पे ध्यान नहीं है। गुंदवा कहती है जाइए यहाँ से। तब डोयन कहता है अभी मैं नशे में हूँ, मैं तुम्हारे काम के बीच में नहीं आऊंगा, मैं बस थोड़ी देर यहीं पे सो जाता हूँ। तो वहीं दूसरी तरफ ऑफिसर जैंग कोई मौका नहीं छोड़ रही थी तेजन के ऊपर लाइन मारने का, और ये चीज देख कर के ऑफिसर चोई को जेलसी हो रही थी। तेजन भी बड़ी चालाकी से वहां से निकल के बाहर आ जाता है, मगर बाहर आता है तो यहाँ पे जिन डोयन को देखता है। तेजन पूछता है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? डोयन कहता है तुझे क्या लगता है क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, जब भी नशे में होऊंगा यहीं पे आऊंगा और होश में होने के बाद ही जाऊंगा। तेजन कहता है मुझे लगता है तुम होश में हो तो जाओ यहाँ से। तब डोयन कहता है ओके बाय बाय ऑफिसर मो, दोबारा मिलते हैं। मगर तभी गुंदवा से पूछता है क्या तुम मुझसे बैट लगाओगी? तेजन सामने आ जाता है। डोयन कहता है चल तू मुझसे बैट लगा, तीन महीने के अंदर ऑफिसर मो मेरे प्यार में पड़ जाएंगी। तेजन कहता है तुम्हें जाना चाहिए। डोयन कहता है क्या हुआ, हारने का डर है? मगर मैं तो जीतने वाला हूँ। वो वहाँ से चला जाता है और फिर गुनवा से कहता है परेशान होने की जरूरत नहीं है, ऐसे नशेड़ियों के साथ तो हम डेली डील करते हैं। मगर खुद वो परेशान हुआ था इस सबसे। नेक्स्ट डे चीफ ली तेजन से कहते हैं कल मुझे ऑफिसर जैंग के मामा जी मिले थे जो तुम्हारे पुलिस यूनिवर्सिटी में टीचर थे। उनकी बातों से लग रहा था शायद वो तुम्हें और ऑफिसर जैंग को साथ में देखना चाहते हैं, तुम्हें अपना दामाद बनाना चाहते हैं। तेजन कहता है वो अपने हर स्टूडेंट से ऐसा ही कहते हैं। तेजन की बातों से चीफ ली को लगता है शायद ये किसी और को डेट कर रहा है। खैर वहीं दूसरी तरफ गुनवा और ऑफिसर जैंग वो ह्यूजन की शॉप पे कुछ काम से गए थे और तब ह्यूजन जानबूझ करके गुनवा के सामने तेजन और ऑफिसर जैंग की साथ में आने की बातें करने लगती है वो तो ऑफिसर जैंग को टिप्स देने लगती है उनके घर की बहू बनने के लिए। गुनहुआ ये सब कुछ सुन करके ऑकवर्ड फील कर रही थी। ऊपर से ह्यूजन जानबूझ करके गुनहुआ को भी टॉट कस रही थी। बाद में जब वो गुनहुआ के साथ अकेली थी तब वो गुनहुआ से भी पूछती है, तुम्हें क्या लगता है ऑफिसर जैंग और तेजन दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच है ना? क्योंकि ऑफिसर जैंग कितने अच्छे खानदान से आती हैं, साथ ही साथ कितनी प्यारी और खूबसूरत भी हैं। अब गुनहुआ क्या ही बोलती, उसकी तो बोलती ही बंद हो गई थी। खैर अब इसके बाद भी पुलिस स्टेशन में ऑफिसर पार्क चोई को बता रहे थे, लगता है ऑफिसर जैंग की फैमिली इंस्पेक्टर चा को ही दामाद बनाना चाहती है। चोई तो कुछ ज्यादा ही घबरा जाता है, अरे ऐसा कैसे? साथ ही गुनहुआ उसके दिमाग में भी यही सब कुछ अब चलने लगा था। ऑफिसर पार्क कहते हैं चोई से, क्या मतलब ऐसे कैसे? ऑफिसर जैंग शुरुआत से ही इंस्पेक्टर चा को पसंद करती है, ये तो हम सबको पता है। अब तो और गुनहुआ इस सब बारे में सोचने लगी थी। तो वहीं दूसरी तरफ डोयुन के गुस्से का शिकार सुनयुक भी बन जाता है, वो उसे काम से निकाल देता है। बोरा अपने भाई से जाकर के झगड़ती भी है, मगर कोई फायदा नहीं था। खैर इस सबसे परेशान सुनयुक बोरा से कहता है कि हमारे रास्ते वाकई अलग हैं। वो बोरा को खुद से दूर कर देता है। अब जब वो घर लौटता है तब उसका मूड भी खराब था। ऊपर से गुनहुआ पूछ लेती है, मैंने तुझे एक लड़की के साथ देखा था, आखिर क्या चल रहा है, मुझसे मत छुपा। मगर अपने भाई का मूड खराब देख करके वो उससे पूछती है, क्या हुआ है, मुझे बताओ। तब सुनयुक अपना गुस्सा अपनी बहन के ऊपर ही उतार देता है। तो वहीं दूसरी तरफ ह्यूजन वो जाकर के तेजन से पूछती है, कहीं ऑफिसर जैंग ने तुझे कुछ बताया तो नहीं? तेजन कहता है क्या मतलब? तब ह्यूजन कहती है, वो आज मैं उसे अपनी फैमिली के बारे में जानकारी दे रही थी तो कुछ ज्यादा ही बोल दिया था। तेजन पूछता है, तो क्या ये सब कुछ तुमने ऑफिसर मो के सामने बोला? तेजन कहती है, देख अब दोबारा शुरू मत हो जाना, ऑफिसर मो को भी अकल होनी चाहिए। जब हम ऐसी बात कर रहे थे तो उस तक भी हिंट पहुंच जाना चाहिए कि उसे तुझसे दूरी बना लेनी चाहिए, मगर वो तो वहां से हिली ही नहीं, अब हम क्या करें? तेजन परेशान हो रहा था। ह्यूजन कहती है, सच सच बता, तू ऑफिसर जैंग को नापसंद नहीं करता है ना? तेजन कहता है, जाओ यहाँ से। वो अपनी बहन से कहता है, प्लीज जाओ यहाँ से। उसके बाद वो परेशान हो गया था, पता नहीं गुनहुआ क्या सोच रही होगी। वो उसे कॉल करने के लिए मैसेज करता है, मगर गुनहुआ अवॉइड करती है। अब अगले दिन गुनहुआ उरी के साथ घर लौट रही थी, तभी तेजन वहाँ पे पहुंच जाता है। उरी कहती है, हेलो ऑफिसर अंकल। तब तेजन उससे कहता है, हेलो उरी, कैसी हो तुम? उरी पूछती है, क्या आप अपना वॉकी टॉकी और कार लेकर के आए हैं? तेजन कहता है, नहीं, मगर अगली बार मैं तुम्हें राइड पे लेकर के जाऊंगा। गुनहुआ सबसे परेशान हो रही थी। उरी पूछती है, आखिर कब? तब गुनहुआ उरी से कहती है कि बस करो। तेजन कहता है, उरी तुम्हारी मम्मा सच में बहुत डरावनी है, क्या राइड के बदले मैं तुम्हें बाईसाइकिल चलाना सिखाऊं? उरी कहती है, सच में? तेजन कहता है, प्रॉमिस। उरी कहती है, आप सच में बहुत अच्छे हैं। तेजन गुनहुआ से पूछता है, क्या हम उरी के साथ डिनर पे चलें? गुनहुआ कहती है, बिल्कुल नहीं। उरी कहती है, मगर क्यों? गुनहुआ कहती है, क्योंकि इंस्पेक्टर साहब बिजी हैं। वो तेजन से कहती है, मेरा कैफे में इंतजार कीजिए। तेजन उरी को बाय बोलता है, मगर उरी को बाय बोलना अच्छा नहीं लग रहा था। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं बहुत जल्द।